कि यह इंद इस वीडियों में लोग येस बैंक के बारें बात करेंगे देखें येस बैंक में पिछले एक सब्दास काफी अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है यह तेजी कहां तक देखने को मिल सकती है और अब तो इसके काटके पहले पेस किया है और इस वीडियो में सब कुछ असान भासाम समझने का पर्यास करते हैं देखें दोस्तों यह हम जानतेगे प्रइवेट सेक्टर का एक पॉपुलर वैंक कि इसलिए कर रहा हूं क्योंकि रीटेल निवेसकों की पहले पसंद होने के पीछे की वज़य पैसा ज्यादा लागा हुआ हम पेंग बैंक है आने वाला समय में इसलिए इसमें का पैसा ज्यादा है उसके फैटीर पपली से से दारी ज्यादा है अब समझेंगे इसका मार्केट कैप है और देखिए जब से इसका फ्रोड निकल कर सामने से प्राइस नीचे जाने लगा तो इसके जो वेल्वेस्टे ने उसमें भी कमी आया है से प्राइस है पंद्री और पैंतालिस पैसा आज के दिन का आपको करेंट स चल क्या रहा है लेकिन इनको पहले से यह बात की भनक लग गई है इसलिए इसमें अची खासी तीजी देखने को मिल रही यह सब अंदर की बात होती है आप समझते चलिए देखेंगे पांच दिन में ही सेर ने पचीस पॉइंट एक जिरो परसेंट का संदार रिटरं दे द पास पास आया है और अभी सेर प्राइस से पंदरे रोपया पैतायलिस पैसा यानि कि अपने हाई के बहुत करीब पहुंचने के लिए है तैयार हो रहा है और बहुत जल्द देखेंगे तो हाई को ब्रेक भी कर देगा लेकिन अगो रोगहर बात करें इस इस बैंक ने कितन प्रामना आया उसके बाद चार सो से इसका ध्राम हुआ उसके बाद इसका सेर पाइस 12-13 रुपय का सब्सक्राइब अब समझे यह यह ने एक डाटा पेस किया है अभी हाल ही में टूजडे के दिन जिसमें बताया है कि इसका जो डिपोजिट होता है साल भर में कितना अब समझे पिछले साल के अगर मार्च तक के बात करें तो इसमें देखेंगे सिर्फ एक लाग पासट हजार करणों का ही डिपोजिट इसमें हुआ था मतलब यह कि अब बैंक में रुपयों की लें दिन काफी बढ़ गई है और बैंक चलते इसी सहनक बैंक में लोग ज्या तो एक इस परचेंट इनका हिसाब किताब जो है बिजनेस का बढ़ रहा है इस इस हिसाब से इनका ग्रोथ हो रहा है बैंक का और अच्छी बात यह है कि ठीक है बढ़ रहा है लेकिन अगर इस बार इन वह बढ़ा हुआ दिखाया है पिछले क्वाटर फोर के मुकाबले इ अच्छा आते उसके लिए क्वाटर में भी बैतर आता है तब ठीक है एस बैंक में माना जाए कि यहां अच्छा खासा चल रहा है अभी समझे क्या है कि इस बैंक को आपको पता है पहले जब फ्रॉड हुआ था इसमें दिकत क्या था कि यह बैंक सुरू से कॉर्पोरेट ल लोन देते हैं और कंपनी डूब जाती है तो आपका नुकसान ज्यादा होता है और इसको बचाने के लिए बैंक और लोन देते हैं ताकि उस बैंक को बचाया जा सके हमारा रूपया रिकाफर हो सके जबकि रिटीन नियूँ उसको क्या होता है कि आप अगर EMI पर कोई आनेवाला cloth financial 2022 की हैं तो इसने तुछी को दिया है जबकि पिछले साल 730 क्रों का है लों दिया था मतलब सब्सक्तिक सुलंग दोगभा से लोण की भरबाई करना असान होता है और अगर ऊपरोल बात करें तो अब इस बैंक का पुर्फॉर्फॉरमेंस अच्छा हो रहा है धीरे-धीरे बेतर होते जारहर और अब इस बैंक आधिक आये हैं लुखको 1267ungs strip बेक आपक अपकrä कर स còn रहा है और और रिजर्व कंपनी के पास 18,180 करू और रिजर्व भी बैंक का धिरे-दर बढ़ते जा रहा है और अगर प्रोफिट देखें तो प्रोफिट भी बैंक का धिरे-दिरे बढ़ रहा है मतलब जैसा होना चाहिए व्यासा इसमें चल रहा है देखिए दीकत देखिए इसका जो return तो है नहीं कि डूबने या बरबाद होने जैसा कोई बात है बैंक है तो आने वाले समय में उपर ही जाएगा और इसके जो इंपलोई है जो इसके सेर्फ रोडर है उनको भी उपर ही ले कर जाएगा उम्मीद करता हूं आपके सारे डाउट्स किलियर हो गया होंगे फिर भी अगर मन में कोई सवाल है कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंड में पूछ सकते हैं परसेनली मुझे जूर कर बाते करना चाहते तो मुझे इंस्टाक्राब और फॉलोग कर सकते हैं जहां मैं सब की सवाल का असान भासा में है और रिप्लाइज देता हूं उसे बाते करत बागी मिलते हैं नेक्ट वडियो में तब तक लिए धन्यबाद शुक्रिया